Birth certificate के बिना पासपोर्ट कैसे बनवाएँ? हमारे पास दो तीन birth certificate है तो हमारा पासपोर्ट कैसे बनेगा? बहुत सारे लोगों को ये सब प्रॉब्लम है। और आज हमारे एक भाई से बात हुई जिनके पास उनका तीन birth certificate है, 2007 के टाइम का, 2009 के टाइम पर, 2010 के टाइम का। तो क्या उन्हें पासपोर्ट बनवाने में कोई प्रॉब्लम आएगी? और क्या हमें birth certificate वाकई में देना पड़ेगा पासपोर्ट बनवाने के टाइम पर? ये पासपोर्ट जो है ना भाई, बनवाना सबसे मुश्किल का काम है, इतना आसान नहीं है ये पासपोर्ट बनवाना, क्योंकि ये पासपोर्ट बनवाने के लिए इतने सारे दस्तावेज मांगे जाते हैं, इतने सारे डॉक्यूमेंट मांगे जाते हैं कि लोग परेशान हो जाते हैं और बहुत सारे लोग पासपोर्ट बनवाते तक नहीं है। तो आज हम यही आपको जो है क्लैरिफिकेशन देने वाले हैं कि पासपोर्ट बनवाने के लिए डॉक्यूमेंट क्या लगेंगे और आपको birth certificate देने की आवश्यकता है या फिर नहीं। अब देखो, जो नाइन्टीज़ के समय के लोग हैं उनको पता है कि उस टाइम पे birth certificate नहीं बनता था, तो उनको ज़्यादा परेशानी नहीं होती है, उनका पासपोर्ट बन जाता है। लेकिन प्रॉब्लम यहाँ पर फेस करती करनी पड़ती है जो नाइन्टीज़ के बाद के हैं लोग, ठीक है, 2000 के बाद के लोग हैं, क्योंकि उसके बाद से लोगों का birth certificate बनना शुरू हो गया था। और अब तो 17 के आस पास, 2017 से I think digital भी सारी चीज़ें हो गई birth certificate बनने का। उसके पहले बनता तो था सरकारी अफसर में, हॉस्पिटल में, हर जगह बनता था, लेकिन 2017 के बाद से या उसके आसपास से जो है सब कुछ ऑनलाइन हो गया, डिजिटल हो गया, ठीक है। तो डिजिटल होने के बाद जो है और ज़्यादा डिमांड करी जा रही है, ठीक है। तो अगर क्या हो, अगर आपके पास तीन birth certificate हो, अलग-अलग हो, तो आपको सबसे पहले देखो क्या करना है, आपको देख लेना है कि आप जैसे आज का जो हमारे क्लाइंट भाई थे, जो भी क्लाइंट थे, उनके पास जो है तीन birth certificate था। अब तीन birth certificate में क्या सीन था, तो भाई देखो उनको सबसे पहले क्या करना होगा या फिर आपको क्या करना होगा, ऐसी मल्टीपल birth certificate है तो आपको जो है तीनों में से दो को कैंसिल करना होगा। कैंसिल करवाने के लिए आपको क्या करना होगा, जहां से भी आपने बनवाया होगा आपको वहां पर जाके कैंसिल करना है। लेकिन उससे पहले आपको डिसाइड करना है कि इन तीनों में से आप कौन सा birth certificate आप रखना चाहते हैं। अगर तीनों में से कोई एक भी अगर आप रखना चाहते हैं तो उसी के हिसाब से आपको प्रॉपर अपने सारे दस्तावेज बनवाने होंगे। जैसे स्कूल के आईडी हो गई, मार्कशीट वगैरह हो गया, आपके आधार कार्ड हो गए, ये सारे दस्तावेज और आपका PAN card, voting card, Aadhaar card, सब कुछ जो है उसी birth certificate के हिसाब से आपको बनवाने पड़ेंगे। कुछ लोग भाई बहुत ही चालाक बनते हैं, आधार कार्ड में कुछ और रखते हैं, पैन कार्ड में कुछ और रखते हैं, चलो birth certificate कुछ और ही रख देते हैं। ऐसे लोगों का पासपोर्ट नहीं बनता है, ठीक है। तो आप हमेशा याद रखो कि कोई भी एक birth certificate ही आप चूज करो, दो को कैंसिल करवा के उसकी रिसिप्ट अपने साथ में रखो। इन केस अगर आपका police verification जब हो या फिर passport verification के टाइम पर जब जाओ और वहां पर birth certificate मांगे तो आप पहला वाला दिखाओ, और वो चेक करके बोलते हैं कि आपका प्रीवियस भी बना था, तो आप तब जाकर उन्हें दो कैंसिलेशन वाला फॉर्म दिखा सकते हो। अदरवाइज ये चीज दिखाने की जरूरत नहीं है, बताने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो अब मैंने क्लियर ये चीज कर दिया कि अगर आपके पास मल्टीपल अगर birth certificate है तो उसका क्या सोल्यूशन है। अब हम बात करते हैं birth certificate वाकई में जरूरी है क्या? जी हाँ, जो नाइन्टीज़ के बाद के हैं लोग 2000 के बाद से 2000 से 2024 के बीच में जिनका बर्थ हुआ है, उनका birth certificate होना चाहिए। ये देखो बहुत ज़्यादा कंपलसरी तो नहीं है, लेकिन अगर आपसे डिमांड करी जा रही है, अगर आपसे पासपोर्ट ऑफिस में मांग दिया जाता है, पुलिस वाले मांग लेते हैं, तो उस कंडीशन में आप मना भी नहीं कर सकते हो, आपको बनवा कर ही देना पड़ेगा, अदरवाइज आपका पासपोर्ट नहीं बन पाएगा, ठीक है। इतना कंपलसरी कर दिया। अब देखो अगर आपने टेंथ अपना कंप्लीट करके रखा है तो उस कंडीशन में भी आपको बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि as a date of birth proof के तौर पर आप अपने टेंथ की मार्कशीट को यूज कर सकते हो, जो वहां पर आपका birth certificate लिखा होता है उसे आप birth certificate के प्रूफ पर यूज कर सकते हो। जैसे कि मैंने खुद भी करा था और हम लोग का बर्थ जो है नाइन्टीज़ के टाइम का है, तो हम लोगों ने यूज यही चीज़ करा था, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पर मैंने आपको क्लियर कर दिया, birth certificate कंपलसरी है। और जो लोग खासकर 2017 के टाइम से भाई उनका तो जो माइनर है लोग, उनका तो बिना birth certificate के बनेगा ही नहीं पासपोर्ट। तो पास, पासपोर्ट बनाने के लिए उनका birth certificate कंपलसरी है। और 2000 के बाद से भी हो तो अगर पुलिस वाले या फिर पासपोर्ट ऑफिस में मांगा गया तो फिर आपको देना पड़ेगा, अदरवाइज कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो मैं तो यही बोलूँगा भाई कि बनवा लो तो बेस्ट रहेगा आपके लिए, क्योंकि वो ऑप्शनल रखो ना भाई, अगर मांग देते हैं तो दे दो, नहीं मांगते तो कोई बात नहीं, पासपोर्ट बन जाएगा। अब पासपोर्ट बनवाने के लिए कौन कौन से दस्तावेज लगेंगे? देखो भैया पासपोर्ट बनवाने के लिए बेसिकली आपके तीन डॉक्यूमेंट लगते हैं। एक आपका लगता है birth certificate में, मतलब डेट ऑफ बर्थ प्रूफ, आपका जो है ये एड्रेस प्रूफ लगता है और आपका आइडेंटिटी प्रूफ, तीन प्रूफ लगते हैं। अब आइडेंटिटी प्रूफ में आप Aadhaar card, PAN card, voting card ये सारे का सारा दे सकते हो। एड्रेस प्रूफ में आधार कार्ड भी लगता है, लेकिन आधार कार्ड को आप दोनों जगह पे यूज नहीं कर सकते हो, तो ठीक है, तो वो आप अपने हिसाब से देख लेना। एड्रेस प्रूफ में आधार कार्ड भी आता है, लाइट बिल आती है, गैस कनेक्शन बिल आता है और बेरा बिल आता है और एस और आपका बैंक पासबुक आता है। ये सारे जो है आपका एड्रेस प्रूफ में आते हैं, तो आप इन सब में से कोई एक यूज कर सकते हो एज ए एड्रेस प्रूफ। अब एक रह गया आपका birth certificate. तो birth certificate के लिए आप तो या तो टेंथ का मार्कशीट यूज करें या तो आपके पास ओरिजिनल birth certificate होना चाहिए जो आप बनवाए हो, ठीक है। तो ये तीनों डॉक्यूमेंट प्रॉपर आपको देना पड़ेगा, तो ये इसके बिना आपका पासपोर्ट नहीं बनेगा। अब बात करते हैं जिनके जो लोग टेंथ पढ़े हैं, जो लोग नहीं पढ़े हैं, तो देखो अगर आप नहीं पढ़े हो तो ये तीनों डॉक्यूमेंट से बन जाएगा। अगर आप पढ़े हो तो आपके पास टेंथ की मार्कशीट होना कंपलसरी है, ठीक है, टेंथ की मार्कशीट देना ही पड़ेगा मिनिमम, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये सारे दस्तावेज यूज कर सकते हो। और birth certificate कितना कंपलसरी है मैंने वो चीज़ बता दिया। और एक चीज़ मैं क्लियर करना चाहूँगा इसी वीडियो के अंदर, जो लोग नाइन्टीज़ के टाइम के हैं जिनका डेट ऑफ बर्थ है, चाहे 1990 के आसपास हो, 1980 में, 1970, 1960 में हो, कोई भी हो ऐसा, तो उनका अगर पुलिस वाले birth certificate मांग रहे हैं तो इतना आप समझ लो कि ये उन्हीं लोगों से मांगा जा रहा होगा जिनको पुलिस वालों को डाउट है कि ये इंडियन सिटीजन नहीं है।
तो उन्हें प्रूफ करना पड़ेगा कि वो इंडियन सिटीजन हैं, क्योंकि बांग्लादेश से बहुत सारे लोग हैं इससे पहले जो माइग्रेट हुए इंडिया में और वो लोग इंडिया के सारे दस्तावेज बनाकर इंडियन बनना चाहते हैं, लेकिन उन्होंने कहीं से परमिशन कोई नहीं ली, इंडियन सिटीजनशिप के लिए अप्लाई उन्होंने नहीं करा, तो उस कंडीशन में उन्हें अपना birth certificate देना पड़ सकता है। अगर पुलिस वालों को डाउट आपके ऊपर आता है तो उस कंडीशन में आपको प्रूफ ऐसा देना होगा कि आप वाकई में यहीं के रहने वाले हैं। तो उसके लिए आप अपने घर का दस्तावेज वगैरह जो आपके दादा वादा के नाम से हो, परदादा के नाम से हो, तो वो सारा जो विरासत के तौर पे मिलते जाता तो वो चीज़ें आप प्रूफ कर सकते हो अगर आपके पास birth certificate नहीं है तो। या उस टाइम का अगर वोटर कार्ड है जो कि छोटा सा आता था वो वाला भी रहेगा तो आपका चल जाएगा। कोई ना कोई आपके पास प्रूफ ऐसा होना चाहिए जो आपका उस टाइम पर बना हो, तो वो चीज़ आपको प्रूफ देना पड़ेगा। तो बेसिकली आज की वीडियो में यही सारी टॉपिक थी, बात करना था। और कोई और प्रॉब्लम रह गई हो तो आप अपने जो भी प्रॉब्लम है कमेंट कर सकते हो। और अगर आपको डायरेक्ट मेरे से वन टू वन बात करना है तो आप उसके लिए पर्सनल कंसल्टिंग आप बुकिंग कर सकते हो। दिए गए नंबर पर आप हमें Whatsapp करके अपना कंसल्टिंग पहले बुक कर सकते हो, उसके बाद जो मैं खुद आपको कॉल करूंगा। और अगर आपको रीजनल passport ऑफिस का इंक्वायरी अपॉइंटमेंट बुकिंग कराना है तो उसके लिए भी आप दिए गए नंबर पर हमें Whatsapp कर सकते हो। फिलहाल हम इस वीडियो को यहीं पर फिनिश करते हैं और हम आपसे मिलते हैं किसी और नए वीडियो में किसी और नए अपडेट के साथ।